अगर आपको रंगों से खेलना आ गया, यानी रंग सही ढंग से यूज करने आ गए ना, तो न जाने कितनी अड़चनों को केवल रंगों के माध्यम से ही आप सही कर लेंगे। रंग जो है ना, ये हमारी फाइव सेंसेस में से जो आंख हैं उनसे जुड़े हुए हैं। फाइव सेंसेस से जो भी चीज जुड़ी होती है ना, वो उपाय समझ लीजिए उसको, और वो अगर आपके पांचों सेंसेस से अलाइन ना हो तो वो आपकी बाधा बन जाती है। बात थोड़ी सी टेक्निकल है, लेकिन इसको समझना बड़ा जरूरी है, क्योंकि अगर आपके आसपास जो है रंगों का वितरण, रंगों की डिस्ट्रीब्यूशन गलत हो जाए ना, तो ये आपको पता भी नहीं चलेगा समस्याएं कहां से आ रही हैं, और वो समस्याएं जो हैं वो रंग क्रिएट कर रहे होते हैं। बहुत बार हम एस्ट्रोलॉजर से सुनते हैं नीला kala rang नहीं पहनना चाहिए, नीला kala rang नहीं पहनना चाहिए। ये चीज जो है ये दस परसेंट तक सही है, नब्बे परसेंट तक ये भी चीज गलत है। अगर आपको ये रीजंस पता चल जाएं कि क्यों नीला kala rang मना किया जाता है, अगर आपको रीजंस पता चल जाएं कि किस तरह से आपके आसपास के रंग जो हैं ये आपकी किस्मत के साथ खेलते हैं, अगर आपको ये पता चल जाए कि रंगों को अपनी फेवर में, अपनी बेहतरी के लिए यूज कैसे किया जाएगा, तो आपके जीवन में आपकी खुशकिस्मती की जो रफ्तार है ना, ये कई गुना बढ़ जाएगी। और आज के वीडियो में हम एग्जैक्टली यही चर्चा करने वाले हैं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया Subscribe जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। रंग जो है ना, ये आप एक चीज देखिए कि ये तरंगें उत्पन्न करते हैं, और इनकी जो वेवलेंथ है, इनकी जो तरंगे हैं, ये सबकॉन्शियस के साथ मिलके एक बड़ा यूनिक सा प्रभाव उत्पन्न करती हैं। तो ये प्रभाव अगर अच्छा होगा ना, तो आपके द्वारा किए जाने वाले जो भी एक्शंस होंगे ये पॉजिटिव होते चले जाएंगे। रंग ही इंसान में मोटिवेशन भरेंगे और रंग ही इंसान को डिप्रेस कर देंगे अगर इनका अनुपात किसी ना किसी तरह से गड़बड़ा गया। अब ये रंग जो है ना, ये आपके लिए अच्छा कौन सा है, बुरा कौन सा है, ये आपके प्लेनेट डिसाइड करते हैं। लेकिन इसमें भी आपको एक विशेष चीज का ध्यान रखना है कि रंगों में दो कैटेगरीज को बांट दीजिए। एक कैटेगरी है फिक्सचर्स की, फिक्स चीजों की, और दूसरी कैटेगरी है चेंजेबल चीजों की। चेंजेबल चीजों में क्या है, आपके द्वारा पहने जाने वाले रंग, और फिक्सचर्स में क्या है, दीवारों के रंग, पर्दों के रंग, फर्नीचर के रंग, जो रंग फिक्स हैं अपनी जगह पे। और जो फिक्सचर्स वाले रंग है ना, इनके मायने बड़े गहरे हैं क्योंकि ये एक ही जगह पे हैं और ये हमेशा आपके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। लेकिन जो चेंजेबल है, आज आपने पहना हुआ है, कल आपने नहीं पहना हुआ है, ये चीजें बड़ी अलग होती हैं। नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि सोमवार को सफेद रंग पहनते हैं, मंगलवार को लाल रंग पहन लेते हैं, बुधवार को हरा रंग पहन लेते हैं, गुरुवार को वो पीला रंग पहन लेंगे, संडे को ऑरेंज कलर पहन लेंगे, शनिवार को काला कपड़ा पहन लेंगे। लेकिन ये जो चीज है ना, ये बहुत गड़बड़ चीज है। आप सपोज करिए कि आपके अंदर सोडियम की मात्रा ज्यादा है, जिसकी वजह से आपको ब्लड प्रेशर ज्यादा हो रहा है। आप फिर से और नमकीन खाएंगे तो क्या होगा, सोडियम और बढ़ेगा, ब्लड प्रेशर और बढ़ेगा। ठीक इसी तरह से अगर कोई ग्रह जो है आपके ऊपर बुरा प्रभाव दे रहा है, उसका रंग और पहन लेंगे आप, तो उसका प्रभाव आपके जीवन में नेगेटिव तो आना ही है। तो बिना ये जांचे कि आपको सूट क्या कर रहा है, आप दिन के हिसाब से कलर को पहनेंगे ना, तो ये आपकी हेल्प तो नहीं करेगा, आपके रास्ते में अड़चने बहुत ज्यादा डाल देगा। तो सबसे पहले तो ये रॉन्ग प्रैक्टिस है कि दिन के हिसाब से आपको कलर पहनना है, ये कहीं से भी आपकी सहायता नहीं करता है। अब जान लीजिए कि कौन सा ऐसा कलर है फिक्सचर्स में जो हमेशा एक फ्लैट कलर है, हमेशा आपकी सहायता करता है। फिक्सचर्स में जो क्रीम कलर है यानी ऑफ व्हाइट कलर, ये कलर हमेशा ही हर एक के लिए ही फायदेमंद रहता है। क्यों? क्योंकि इस कलर में पृथ्वी तत्व भी है, इस कलर में एक जनरलाइज्ड सूदिंग इफेक्ट है जो कि आपके चाहे शुक्र खराब हो, चंद्रमा खराब हो, ऑफ व्हाइट कलर कभी भी आपको निराश नहीं करेगा, ऑफ व्हाइट कलर कभी भी आपका नुकसान नहीं करेगा। तो अगर आपको लगे कि आपको अपने फिक्सचर्स के लिए कोई भी रंग नहीं सूझ रहा है ना, go for off white. Off white जो है हमेशा आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन यहां बात हो रही है कि कौन-कौन से कलर आपको किन परिस्थितियों में अवॉइड करने हैं। सबसे पहले तो याद रखिए कि इस चीज की जो भी एक्सप्लेनेशन है ना, ये आपके बर्थ चार्ट के ग्रहों के साथ जुड़ी हुई है। फर्स्ट हाउस से लेके फोर्थ हाउस के बीच में अगर आपके बुध होंगे, स्पेशली घर के मेन अर्निंग मेंबर के, तो आपके घर का जो फिक्सचर है ना, इसमें आपको हरा रंग नहीं देना है। ना दीवारों पे पिस्ता कलर, हरा कलर या हरे रंग की कोई शेड देनी है, ना फर्नीचर में देनी है, और ना ही आपको कर्टन्स के कलर में हरा रंग लेके आना है। क्योंकि फिर क्या होगा, ये ना केवल आपके बर्थ चार्ट के साथ कॉन्ट्रा इंडिकेट करेगा, आपकी बुद्धि को ब्लॉक करेगा और लगातार एक चेन ऑफ अनफॉर्चुनेट इवेंट्स जो है ये शुरू हो जाएगी। बुध और राहु एक साथ हों तो भी आपको हरा रंग जो है हर हालत में अवॉइड करना है। शनि जब भी जिसके बर्थ चार्ट में खराब होते हैं ना, शनि कैसे खराब होंगे? शनि खराब होंगे जब शनि सूरज के साथ बैठे होंगे। शनि खराब होंगे जब शनि जो है किसी भी दुश्मन प्लेनेट की दृष्टि के अंदर आएंगे। ये थोड़ी सी astrology की टेक्निकल बातें हैं जो एस्ट्रोलॉजर आपको बड़ी बखूबी बता देगा। शनि जब भी खराब होंगे तब आपको काला रंग जो है वो अवॉइड करना है। अब यहां पे मेन चीज क्या आती है कि आजकल लोग क्या करते हैं, बेडरूम में डार्क कलर्स देके काले कर्टन्स भी रखते हैं। इन लोगों को काले फिक्सचर्स नहीं रखने हैं, ये इनके लिए बहुत ही ज्यादा डिप्रेसिंग माहौल लेके आएंगे या इनको अपने जीवन में, अपनी सबसिस्टेंस में, काम कारोबार में लगातार अड़चनों का सामना करना पड़ेगा। अब यहां पे एक बात आती है राहु की। राहु जिसके भी बर्थ चार्ट में खराब होंगे ना, उसके जीवन में अचानक होने वाली घटनाएं, दुर्घटनाएं बहुत बढ़ जाती हैं। इस केस में इनके घर में नीला फर्नीचर नहीं होना चाहिए, नीले कर्टन नहीं होने चाहिए और नीले रंग की हल्की से गाढ़े तक कोई भी शेड जो है इनकी दीवारों पे नहीं होनी चाहिए। अब चेंजेबल की बात है ना, जिनके शनि खराब हैं, जिनके राहु खराब हैं, ऑन एंड ऑफ नीले काले कपड़े वो पहन सकते हैं। हालांकि उनको नीले कप-, काले कपड़े जो हैं और ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे।
लेकिन दिक्कत यहां पे क्या होगी कि जिस दिन कोई बहुत महत्वपूर्ण फैसला लेने जा रहे हैं, कोई सिग्नेचर, कोई गारंटी, कोई एग्रीमेंट, कोई भी महत्वपूर्ण चीज होने जा रही है ना, खराब शनि या खराब राहु वाले लोगों को उस दिन नीले काले कपड़े नहीं पहनने हैं, क्योंकि उस दिन उनकी जो डिसीजन मेकिंग है इस चीज से प्रभावित हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए एग्जाम जो है ये बड़ा प्रमुख दिन होता है, इसलिए एग्जाम वाले दिन जिनके शनि राहु खराब हैं उनको नीला काला कपड़ा अवॉइड करना है। अदरवाइज रूटीन में बिंदास आप नीला काला कपड़ा पहनिए, आपको कोई भी ऐसा नुकसान नहीं होगा। क्योंकि इसमें क्या है कि शनि और राहु जो है ना, ये केवल और केवल आपको उस मोमेंट पे खराब करेंगे जिस मोमेंट पे आपका कोई ना कोई बड़ा डिसीजन होना है। व्हीकल के कलर में भी यही चीज अप्लाई होती है। देखिए व्हीकल में क्या है कि आपका फोर्थ हाउस जो है ना, फोर्थ हाउस आपकी लग्जरी, आपके व्हीकल को भी कंट्रोल करता है। फोर्थ हाउस में अगर शनि होंगे, काला व्हीकल मत लीजिए। फोर्थ हाउस में अगर आपके किसी ना किसी तरह से राहु होंगे तो आपको उस केस में ग्रे व्हीकल नहीं लेना है। आपके चंद्रमा ग्रहण दोष में है, केतु के साथ हैं, तो आपको इवन जो चंद्रमा का रंग है ना सफेद, वो, वो वाला व्हीकल नहीं लेना है। अब आपका चंद्रमा जो है ये शनि के साथ है, उस केस में आपको व्हीकल में सफेद और ब्लैक दोनों ही मना होंगे। तो इस तरह से आप देखिए कि रंग जो है ये केवल आपसे थोड़ी सी सावधानी मांगते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। आप थोड़ा सा सावधान होकर चलेंगे ना तो ये जो कलर्स का खेल है ना, ये आपको हमेशा आपके लाइफ में हमेशा फायदे ही करवाएगा। अब कलर्स का एक फ्लैट जो अरेंजमेंट है वो भी सुन लीजिए। आपको अपने घर के ईस्ट में हरे रंग की कोई ना कोई शेड आप दे सकते हैं, बशर्ते जैसा मैंने आपको बताया कि आपके बुध जो हैं ये सही स्थिति में हों। आपके घर का जो नॉर्थ है वहां पे अगर आपके राहु अच्छे हैं तो आप लाइट ब्लू कलर दे सकते हैं, क्रीमिश कलर भी दे सकते हैं। आप अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में किसी ना किसी तरह से बृहस्पति का पीला रंग जो है वो दे सकते हैं, गोल्डन रंग भी दे सकते हैं। आपके घर का जो नॉर्थ वेस्ट है वहां पे भी बृहस्पति का गोल्डन रंग दिया जा सकता है, शुक्र का दही जैसा सफेद रंग जो है दिया जा सकता है। शुक्र जब भी पीड़ित होंगे ना तो दही जैसे सफेद रंग के आपको कलर जो है अपने जीवन में यूज करने किसी ना किसी हद तक अवॉइड करने चाहिए। साउथ वेस्ट जो है यहां पे आप अर्थ के कलर दीजिए, पृथ्वी जैसे रंग, बेज कलर जो हैं ये साउथ वेस्ट को बहुत ज्यादा इसके एट्रीब्यूट्स को मजबूत करते हैं। रही बात पश्चिम की, यहां पे मेटेलिक कलर्स दीजिए, यहां पे ग्रे कलर दीजिए, सफेद रंग यहां पे दिया जा सकता है बशर्ते शुक्र चंद्र आपके बर्थ चार्ट में अच्छे हों। दिशाओं के अनुसार कलर आप करेंगे ना अपने घर में, यानी दिशा में जो भी रूम है उसमें उस दिशा के अनुसार कोई ना कोई हाईलाइटिंग या कलर हो जाएगा तो आपका घर का जो वास्तु है ना ये एनर्जाइज होगा। आपके घर के अन्य कई वास्तु दोष हैं जो केवल कलर्स के सही डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से टल जाएंगे। कलर्स को अपने जीवन में वेरिएबल्स में भी ध्यान रखिए, आपके फिक्सचर्स में भी ध्यान रखिए, अवॉइड करिए उन कलर्स को जो आपके ग्रहों के साथ टैली नहीं करते हैं, और फिर देखिएगा कि किस तरह से आपके जीवन में आपकी किस्मत चमकती है और रंग जो हैं सच में आपके साथी बनके उभरते हैं। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी चर्चा कि किस तरह से रंग जो हैं ये आपके जीवन में एक डिफरेंस लेके आते हैं। मैं आशा करता हूं कि इससे लाभ लेके आप अपने आसपास, अपने सराउंडिंग को बहुत अच्छे से संवार पाएंगे। आपको लगता है कि किसी अन्य आपके साथी को इस जानकारी की जरूरत है तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।